Hello everyone, welcome to Black Mirror Horror. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। आज मैं आप सभी के लिए तांत्रिक रूद्रनाथ अघोरी की सीरीज़ में से उनकी एक कहानी लेकर आई हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आपको ये कहानी पसंद आएगी। कहानी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की कहानी। इस कहानी के लेखक हैं राहुल हल्दर जी और मैं उन्हें बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ कि जो उन्होंने इतनी सुंदर कहानी लिखी। तो चलिए अब शुरू करते हैं हमारी आज की कहानी। आज 18 नवंबर है। इस समय रात के 11 बज रहे हैं। कभी सोचा नहीं था कि मेरे जीवन के घटित घटनाओं को डायरी में लिखकर बाद में उसे पढ़ते वक्त किसी रोमांचक कहानी के जैसा लगेगा। बारहवीं पास करने के बाद मन में डायरी लिखने का विचार आया था। अपने काम का विवरण लिखना मुझे पसंद नहीं था। बस यही सोचा था कि अगर जीवन में कुछ आश्चर्यजनक हुआ तो उसी को डायरी में उतार दूंगा। इसी तरह कुछ छोटे छोटे घटनाओं ने मेरी डायरी में जगह पाई है। मेरी बारह नंबर डायरी तक कोई एक जैसी घटना नहीं थी, लेकिन तेरह नंबर डायरी में ऐसा नहीं हुआ। और इसके बाद जिसके प्रसंग ने मेरे डायरी में सबसे ज़्यादा जगह पाया उसका नाम है तांत्रिक रूद्रनाथ अघोरी। मेरा नाम है जयदत्त मिश्रा। मुझे नहीं पता कि मेरे बाद ये डायरी किसके हाथ में आएगी, लेकिन जो भी इसे पाएगा उसके लिए धन भंडार से कम नहीं है। लेकिन इस धन भंडार में सोना, चांदी, रुपया, पैसा व मोती नहीं है। इसमें है सब कुछ सच घटनाओं का विवरण, जो किसी सोने चांदी से कम नहीं है। और इससे वो व्यक्ति जान पाएगा कि रुपया पैसा अंत तक नहीं रहेगा, केवल आंखों देखी घटनाएं व यादें ही रह जाएंगी। आज रविवार है। रात का खाना खाने के बाद डायरी लिखने बैठा हूँ। आज पूरे दिन जो कुछ भी हुआ उसी को डायरी में लिख रहा हूँ। आज ऑफिस की छुट्टी है। गढ़ मुक्तेश्वर में तबादला हुए लगभग आठ महीने हो गए हैं। इन आठ महीनों में जिस व्यक्ति के साथ सबसे ज़्यादा परिचित हुआ हूँ उनके घर की ओर जाने के बारे में ही सोच रहा था। छुट्टियों के दिन उनके साथ ही मेरा समय बीतता है। हाथ की घड़ी बता रही है कि सुबह के दस पच्चीस हो रहे हैं। ज़्यादा देरी ना करते हुए उनके घर की ओर मैं रवाना हुआ। उनके घर के पास जाते ही दिखाई दिया कुछ लोग भीड़ लगाकर खड़े थे और सभी एक तरफ ही देखते हुए अपनी उत्तेजना को प्रकाशित कर रहे थे। मैं आगे बढ़ा और पास पहुंचते ही देखा कि एक तेरह चौदह साल का लड़का नीचे ज़मीन पर लेटा हुआ है। उसकी दोनों आंख बंद थे और उसके पास ही तांत्रिक रूद्रनाथ अघोरी बैठे हुए थे। मुझे देखते ही तांत्रिक रुद्रनाथ ने इशारों से बैठने के लिए कहा। मैं नहीं बैठा और खड़े होकर ही उनके क्रियाकलापों को देखता रहा।
तांत्रिक रुद्रनाथ बेहोश उस लड़के के माथे से नाभि तक उंगली घुमाकर साथ ही साथ न जाने कौन से मंत्र का उच्चारण कर रहे थे और बीच बीच में फूंक रहे थे। ऐसे ही चल रहा था कि अचानक न जाने कहाँ से बहुत सारे कौवे आकर घर के चारों ओर उड़ने लगे और उनके कांव कांव की आवाज़ चारों ओर गूंजने लगी। सफ़ेद आसमान काले बादल से ढक गए। ये देख वहाँ उपस्थित सभी लोग थोड़ा व्यस्त हो गए। सच बताऊं तो मैं भी थोड़ा घबरा गया था, लेकिन तांत्रिक रुद्रनाथ की ओर नज़र जाते ही देखा कि केवल वही शांत होकर अपना काम कर रहे थे एवं उनके चेहरे पर एक हंसी की आभा है। कुछ भी ना समझते हुए एक टक तांत्रिक रुद्रनाथ की ओर मैं देख रहा था। एक समान भाव से चल रहे कौवे के कांव कांव और तांत्रिक का मंत्र पाठ। ऐसे लगभग पाँच मिनट बाद तांत्रिक आंख बंद करके हाथ जोड़कर खड़े हुए, लेकिन अब मंत्र पाठ बंद हो गया है। इसके बाद अपने दाहिने पैर उठाकर पैर के अंगूठे को लेटे हुए लड़के के माथे पर एक बार रखते ही वो लड़का आंख खोलकर उठ बैठा। दूसरे लोगों की तरह मैं भी आश्चर्य होकर इस दृश्य को देख रहा था। इसके बाद ध्यान से देखा तो कौवों का झुंड व काले बादल धीरे धीरे गायब होने लगे और दो तीन मिनट बाद सब कुछ फिर से स्वाभाविक हो गया। तांत्रिक रुद्रनाथ ने सभी को जाने के लिए कहने के बाद मुझसे बोले, क्या हुआ? चलो अंदर जाकर बैठा जाए। सुबह सुबह जो हुआ। मैं सिर हिलाते हुए बोला, हाँ हाँ चलिए। घर के अंदर बैठने के बाद मैंने सबसे पहले बोला, ये सब क्या हुआ सुबह सुबह और कौवों का झुंड, काले, ये सब क्या था बताइए। तांत्रिक बाबा पानी पीने के बाद बोले, इसे कहते हैं कदालिभा काकंत्र कल्प। मैं कुछ समझ नहीं पाया, थोड़ा तुतलाते हुए बोला, क्या का लिभा कुल, क्या कहा आपने? तांत्रिक रुद्रनाथ थोड़ा सा हंसते हुए बोले, लिभा तंत्र नहीं, इसे कहते हैं कदा लिभा काकंत्र कल्प। रहने दो, ये सब तुम नहीं समझ पाओगे, लेकिन मैं भी छोड़ने वाला नहीं। बाबा जी बताइए ना क्या बात है और उस लड़के को क्या हुआ था? तांत्रिक बाबा थोड़ी देर चुप रहे, फिर बोले, अच्छा ठीक है बताता हूँ। उस लड़के ने शायद दो दिन के अंदर भूल से किसी मरे हुए कौवे को पैरों से कुचल दिया था, या शायद उस जाति के किसी कौवे को उसने छुआ था। उस जाति का मतलब? किस जाति का? तांत्रिक बोले, इतना जल्दी क्यों करते हो, धैर्य से सुनो, बता तो रहा हूँ। मैं चुप हो गया और वो बोलते रहे। ऐसे किसी मृत कौवे के संपर्क में वो आया था जिसे तंत्र क्रिया में शामिल किया गया हो, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है वो तंत्र क्रिया सफल नहीं हुआ।
Tantrik व साधक की किसी भूल की वजह से तंत्र क्रिया खराब हो गया। ऐसी क्रिया को किसी कौवे के ऊपर प्रयोग करने पर अगर क्रिया व्यर्थ हो जाती है तो उस कौवे की मृत्यु हो जाती है। तंत्र क्रिया के सफल ना होने के कारण कौवे की मृत्यु के बाद उस मृत कौवे के संपर्क में अगर कोई प्राणी आ जाता है तो उसे बहुत ही खतरा होता है, क्योंकि मृत कौवे की आत्मा प्रतिशोध के लिए छटपटाती रहती है। ये अगर कौवे का ना होकर अगर किसी दूसरे बड़े जानवर का होता तो उस लड़के को कुछ ही घंटों में मार डालता। लेकिन ये सब तंत्र क्रियाएं ज़्यादातर कौवे के ऊपर ही किया जाता है। इसको माध्यम बनाकर अभिचार क्रिया किया जाता है। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि कौवा सभी के घर में जा सकता है। सभी के घर के आंगन में प्रतिदिन जाने के लिए इसे कोई नहीं रोकता और ये एकदम काले रंग के होते हैं, जो अमंगलकारी तंत्र के रंग में से एक हैं। अगर कोई Tantrik व साधक किसी मनुष्य का बुरा चाहता है तो एक कौवे का जुगाड़ करके उसके ऊपर तीन दिन तक अनिष्टकारी क्रियाएं करता है और चौथे दिन उसे गंगा जल से स्नान करवाकर यज्ञ की राख, मछली का तेल व लाल चंदन तीनों का मिश्रण करके कौवे के चोंच पर लगा दिया जाता है। इसके बाद जिसका भी बुरा करना चाहता है उसका पूरा विवरण मंत्र के रूप में बोलकर उसे उड़ा दिया जाता है। बस चाहे कितनी भी दूर का मनुष्य क्यों ना हो, उसका अनिष्ट ज़रूर होगा। लेकिन इस क्रिया में अगर कोई भी त्रुटि होती है तो उस कौवे के आंखों से खून निकल उड़ते हुए ही वो मर जाएगा। एवं जिस साधक ने उसे भेजा था वो गंभीर बुखार से पीड़ित होगा। अगर सेवा व चिकित्सा मिला तो स्वस्थ होंगे, वरना तेरहवें दिन साधक की मृत्यु अनिवार्य है। इतना बताकर तांत्रिक रुद्रनाथ चुप हुए। मैं बोला, लेकिन मुझे एक बात समझ नहीं आ रही कि जब आप उस लड़के को स्वस्थ कर रहे थे उस समय आसपास से कौवे और काले बादल आ जाने से सभी विचलित हो गए थे, लेकिन मैंने आपकी ओर देखा तो आप पहले की ही तरह शांत थे और आपके चेहरे पर एक मुस्कान थी। ऐसा क्यों? तांत्रिक रुद्रनाथ बोले, उन सभी ने जब उस लड़के को मेरे पास बेहोशी की हालत में लेकर आए थे, उसे देखकर मुझे कदालिबा काकंत्र कल्प के जैसा ही लगा था। इसके बाद जब कौवों का झुंड और काले बादल आ गए तो मैं निश्चिंत हो गया कि मैं जो सोच रहा था ये वही है। लेकिन जब लड़का बीमार हो गया था तो उसे डॉक्टर के पास ना ले जाकर आपके पास क्यों लाए थे? मेरे पास उसे पहले नहीं लेकर आए थे, डॉक्टर के पास ही पहले लेकर गए थे। एक स्वस्थ लड़का चौदह घंटे से ज़्यादा बेहोश पड़ा हुआ है, ये कैसे संभव है? वह असल में क्या हुआ है इस बारे में डॉक्टर कुछ नहीं कर पाया। कल रात तक कोशिश करने के बाद डॉक्टर ने मना कर दिया। इसके बाद आज सुबह सुबह उसके घर के लोग मेरे पास लेकर आए। उस लड़के के सामने जाते ही नाक में एक गंध आया। उसी समय मैं समझ गया कि ये कदालिबा काकंत्र कल्प के अलावा दूसरा कुछ नहीं हो सकता। मैं बोला, कैसा गंध पाया आपने? मैंने तो कोई गंध नहीं सूंघा।
Tantrik रुद्रनाथ हंसते हुए बोले, पगले, उस गंध को सूंघने जैसा नाक नहीं है तुम्हारे पास। साधारण मनुष्य इसे नहीं जान सकता। इसे आपने सीखा कहाँ से? क्या ये शक्ति भी आपने पंचमुंडी साधना करके पाई है? Tantrik कुछ देर शांत रहने के बाद बोले, इस शक्ति को कैसे पाया था उसे बताने के लिए आज से चौदह साल पीछे जाना होगा। मुझे पता चल गया कि एक और रोमांचक घटना की कहानी पता चलने वाली है। Tantrik रुद्रनाथ ने बताना शुरू किया, उस समय पंचमुंडी साधना को संपूर्ण ही किया था मैंने। इसके बाद मुझे अट्टाहास शक्तिपीठ मंदिर से अपने घर लौटना पड़ा। लेकिन आश्चर्य, घर जाकर जो देखा उससे मैं बहुत ही चकित हो गया। मन ही मन सोचा कि ये घटना किसी दैवी शक्ति के अलावा हो ही नहीं सकता। तुरंत ही मुझे एक बात याद आ गई। उस दिन मैं लगभग पाँच दिन पहले रात को सोते समय मैंने एक सपना देखा। सपने में देखा कि मेरा भाई अनिल एक उज्जवल पिंड को निर्देश करके आगे बढ़ता चला जा रहा है और कह रहा है कि बाबा मुझे बुला रहे हैं, मुझे जाना होगा। बाबा मुझे बुला रहे हैं, मुझे जाना होगा। इसी बीच मैंने देखा पिंड एक मनुष्य का रूप ले रहा है। कुछ देर बाद ही उसने देवाधिदेव महादेव का रूप लिया, लेकिन वो आदि योगी महादेव रूप था। तब तक मेरा भाई बहुत ज़्यादा आगे चला गया है उस उज्जवल देह की ओर। तभी अचानक मेरे आसपास के दृश्य बदलने लगे। अब तक आसपास अंधेरा था, इस बार अंधेरे को भेद कर दिखाई देने लगा तारों से भरा एक झिलमिलाता आसमान और मेरे चारों तरफ से घिरा हुआ है विशाल बर्फ से ढके पर्वत और एक अर्धचंद्र भी दिखाई दे रहा है जो शोभा बढ़ा रही है आदि योगी महादेव के माथे पर। लेकिन अब अनिल कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा। चारों ओर से सुनाई दे रही है एक गंभीर ध्वनि। ध्यान से सुनने पर वो ध्वनि ओम के जैसी सुनाई देती है। इसके बाद एक समय सब कुछ गायब हो गया। मैं केवल देखता रहा। इसके बाद नींद से जागने के बाद मुझे कुछ भी नहीं याद था। और आज घर आकर देख रहा हूँ मेरा भाई अनिल बहुत ही बीमार है। उसका शरीर मानो बिस्तर में समा गया है। कैसे ये सब हुआ घर वालों से जानना चाहा तो उन्होंने बताया कि लगभग पाँच दिन पहले अचानक वो बेहोश हो गया था और होश में आया था सत्रह घंटे के बाद एक बार। यही अंतिम बार, फिर और से वो बेहोश हो गया और आज चार दिन से वो ऐसे ही बेहोश पड़ा है। बीच बीच में कुछ मिनटों के लिए उसका सीना बहुत ज़ोरों से कांप उठता है। इस घटना में डॉक्टर ने कहा कि इसका इलाज उनके ज्ञान के बाहर है। कल शाम को वो घर आकर क्षमा याचना करके गए। उस दिन रात को भाई के बिस्तर के पास मैं बैठा था। उसके चेहरे को देखकर समझा ही नहीं जा सकता था कि उसे कोई बीमारी हुई है। इसी बीच मैंने देखा भाई के होंठ हिल रहे हैं। बहुत ही धीरे से सुनाई दिया, बाबा बुला रहे हैं, मुझे जाना होगा। ये सुनकर मैं तो आश्चर्यचकित हो गया। हूबहू एक ही बात, लेकिन यही मेरे भाई के अंतिम शब्द थे।
उसके अगले दिन सुबह ही भाई की मृत्यु हो गई। मौत हुए पंद्रह दिन बीत गए हैं। भाई की मृत्यु के बाद मुझे अपने अंदर एक परिवर्तन महसूस हो रहा है। किसी भी काम में मन नहीं लगता एवं और एक विचित्र घटना हुई कि प्रतिदिन मैं एक ही सपना देखता। लगातार नौ दिन वो सपना मेरे सीने में बंधा रहा। चारों तरफ बर्फ से ढके ऊंचे ऊंचे पर्वत और उसके बीच में समतल भूमि पर बर्फ से ढका एक पक्का घर, उसके ठीक पीछे लंबा सा शिखर, घर के सामने घर की ओर देखते हुए बैठा है एक पत्थर का सांड और उसके सामने एक पत्थर का त्रिशूल गड़ा हुआ है और जहाँ पर मैं खड़ा हूँ उसके कुछ दूरी पर ही पत्थरों के बीच में एक नदी बह रही है। इस दृश्य को देखकर मुझे ऐसा लगता कि मैं इसे पहचानता हूँ, लेकिन आंखों द्वारा कभी नहीं देखा। फिर नींद खुलते ही सब कुछ धुंधला सा हो जाता। मैंने निश्चय किया कि आज ही बड़े चाचा के पास जाना पड़ेगा। उनके घर पहुंचते ही देखा प्रतिदिन की तरह आज भी वो ज़मीन पर बैठकर ध्यान से लिख रहे थे। उनके पास बैठते ही मुझे एक बार देखा और एक छोटी सी हंसी चेहरे पर लाकर फिर से लिखना शुरू कर दिया। मैंने बोला, चाचा जी, मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। उन्होंने मेरी ओर देखा। फिर मैंने अपने स्वप्न का विवरण पूरी तरह उनको बताया एवं जानना चाहा कि ये मेरे साथ क्यों हो रहा है और ये जगह कहाँ पर है, बार बार जिसको मैं सपने में देख रहा हूँ। बड़े चाचा ने सब कुछ सुन पास ही रखे एक कागज़ को उठाकर लिखना शुरू किया। उस कागज़ को मेरे हाथ में देते ही मैंने उसे पढ़ा। उसमें लिखा था, तुम्हारे विवरण को सुनकर मुझे ऐसा लगता है कि ईश्वर तुम्हें कोई संकेत देना चाहते हैं। मुझे जितना ज्ञान है उससे यही लगता है कि ये कोई सामान्य स्वप्न नहीं है, ये एक प्रकार का स्वप्नादेश है। ईश्वर तुम्हें इस जगह पर जाने के लिए आवाहन कर रहे हैं और इस जगह के विवरण को सुनकर लगता है कि ये जगह उत्तर भारत के हिमालय के पास ही किसी जगह पर है और जिस घर के बारे में तुमने बताया वो संभवतः एक मंदिर है जिसे मनुष्य श्री केदारनाथ धाम के नाम से जानते हैं और उसके पास से बहती नदी है मंदाकिनी नदी, जिसकी उत्पत्ति केदारनाथ के ठीक पीछे चोराबाड़ी ताल से हुई है। केवल इतना ही लिखा हुआ था। मैंने उनसे पूछा, लेकिन ऐसी जगह पर पहुंचने का उपाय क्या है? बड़े चाचा मेरी ओर देखकर हंसे और फिर से कागज़ में लिख कर दिया, ये संकेत अगर भगवान का बुलावा है तो तुम किसी न किसी तरह वहाँ पहुँच ही जाओगे, पर प्राथमिक रास्तों को मैं तुम्हें बता देता हूँ। यहाँ से पहले तुम्हें हरिद्वार तक यात्रा करना होगा, फिर वहाँ से शुरू होगा तुम्हारा पैदल यात्रा। बहुत ही दुर्लभ रास्ते पर लगभग सत्तर से अस्सी मील चढ़ाई व ढलान पार करके गौरी कुंड को पीछे छोड़ केदारनाथ के रास्ते आगे बढ़ना होगा। ये यात्रा सहज नहीं है, लेकिन अगर भगवान ने तुम्हें वहाँ बुलाया है तो वो खुद ही वहाँ तक पहुँचाने की व्यवस्था कर देंगे। इसके बाद मैं कुछ और जानकारी लेकर घर चला आया। इतना बताकर तांत्रिक रुद्रनाथ शांत हुए। मैं बोला, इसके बाद क्या हुआ और आपके बड़े चाचा ने मुंह से एक भी बात नहीं कहा?
जो बोलना था उसे लिख कर दिया, ऐसा क्यों? Tantrik रुद्रनाथ हंसते हुए बोले, मेरे बड़े चाचा के बारे में अगर तुम जानते तो ऐसा प्रश्न नहीं करते। असल में 20 वर्ष की उम्र में एक प्राकृतिक दुर्घटना के कारण उन्होंने अपनी बोलने की क्षमता को खो दिया। ये घटना भी बहुत ही अद्भुत है। मैंने अपनी दादी जी से सुना था कि पहले हमारे घर में एक नियम चलता था। घर में अगर कोई बच्चा हो तो उसके नाम के अनुसार एक कटहल का पेड़ घर पर लगाया जाता था। ठीक उसी तरह बड़े चाचा के समय भी एक पेड़ लगाया गया था। समय के साथ साथ वो पेड़ बढ़ता गया। चाचा जी के बीसवें जन्मतिथि पर एक आश्चर्य घटना घटी। जन्मतिथि के दिन दादी जी उनको कटहल की सब्जी खिलाना चाहती थी और उन्हीं के नाम वाले पेड़ से कटहल तुड़वाया गया था। उसी दिन दोपहर को बारिश होने के कारण दादी जी ने चाचा से पेड़ के नीचे रखे कटहलों को लाने के लिए कहा, क्योंकि बारिश ज़्यादा होने पर वहां जाने में दिक्कत होगी। इसके बाद वो दादी जी के कहे अनुसार कटहल लाने गए और जैसे ही पेड़ के नीचे कटहल उठाने के लिए झुके, तुरंत ही पेड़ पर एक भयानक बिजली गिरी। अचानक बिजली गिरने की आवाज़ से और उसे देखकर चाचा जी तुरंत बेहोश हो गए। इसके बाद जब वो होश में आए तब पता चला कि वो बोल नहीं पा रहे। बोलने की क्षमता को उन्होंने पूरी तरह खो दिया था। उस घटना के बाद से चाचा जी के अंदर बहुत सारे परिवर्तन देखे गए। उस व्यक्ति के अंदर मानो ज्ञान का भंडार खुल गया हो एवं आश्चर्यजनक ढंग से एक और बात पर ध्यान दिया गया कि बिजली गिरे कटहल के पेड़ में भी एक नई जान आ गई है। उस कटहल के पेड़ पर ज़्यादा पत्ती नहीं है, लेकिन कटहल का इतना ज़्यादा फलन देखकर सभी आश्चर्यचकित हो जाते। मूलतः जिस पेड़ पर बिजली गिरती है उस पेड़ पर फिर से फल नहीं होते हैं, लेकिन इस बार पूरी तरह उल्टा था। बिजली गिरने के कारण ऊपर से वो पेड़ बहुत जल गया था, लेकिन पेड़ पर फल मानो बढ़ता ही गया। इस घटना के बाद से चाचा जी कुछ गंभीर प्रकृति के हो गए। सभी समय वो किताबों में खोए रहते। न जाने कितने प्रकार की किताबें वो हमेशा पढ़ते रहते। इससे उनके ज्ञान का भंडार दिन प्रतिदिन बढ़ता गया। विज्ञान, भूगोल, इतिहास, दर्शन, गणित, इसके अलावा अंग्रेजी साहित्य में भी उनका ज्ञान असाधारण हो गया था। उस घटना के बाद से मैंने सुना था कि 25 साल की उम्र में चाचा जी ने सूर्य विज्ञान एवं योग शास्त्र में सूर्य के ऊपर कुछ जानकारी एक पत्रिका में लिखकर बात को विज्ञान महल में पहुंचा दिया था, लेकिन कुछ ईर्ष्यालु वैज्ञानिक उनके पत्रिका को इधर उधर करके ख़त्म कर दिए। इसके बाद से चाचा जी ने तय किया कि कुछ भी लिखेंगे तो उसे अपने संग्रह में सुरक्षित रखेंगे और बाहर की दुनिया में उसे कभी प्रकाशित नहीं करेंगे। उस आदमी के पास न जाने कितने अनजाने विषयों का ज्ञान था, उसे केवल वही जानते थे। लेकिन उनके लिखे बहुत सारे लेखों को मैंने पढ़ा था, उसके बारे में किसी दूसरे दिन तुम्हें बताऊंगा। इतना बोलकर Tantrik शांत हुए।
मैंने पूछा, क्या आपके भी नाम से कोई पेड़ लगाया गया था? नहीं, चाचा जी के साथ बिजली गिरने की घटना होने के बाद पेड़ लगाने की रीति बंद कर दी गई। अच्छा, फिर क्या हुआ केदारनाथ के बारे में? तांत्रिक रुद्रनाथ अब तक पद्मासन में बैठे हुए थे, अब पैरों को फैलाते हुए बोले, उसके बाद भी मैंने लगातार तीन दिन वही एक ही स्वप्न देखा। मन के अंदर एक अशांत भाव भर गया था। घर में और मन नहीं लगता। हर वक्त कानों के पास धीरे धीरे ओम ओम की ध्वनि सुनाई देती। आसपास मनुष्यों का कोलाहल अच्छा नहीं लगता। मैं जान गया था कि मेरे अंदर से सांसारिक माया धीरे धीरे खत्म हो रही है। केवल रोने का मन करता और मन हमेशा गंभीर बना रहता। मुझे भी ऐसा लगने लगा कि बाबा मुझे बुला रहे हैं और मैं वहाँ पर जाए बिना नहीं रह पाऊँगा। स्वप्न के उन दृश्यों ने मुझे चंचल कर दिया था। खुद को और घर में रोक नहीं सका। तीन दिन के अंदर किसी तरह सब कुछ समेट गोमो स्टेशन से ट्रेन में बैठ गया। गंतव्य है हरिद्वार। दो दिन बाद जाकर उतरा हरिद्वार स्टेशन पर। उस समय सुबह होने वाली थी। मैंने अनुभव किया कि पूरे दो दिन रेलगाड़ी की यात्रा करने के कारण जो थकान आया था वो पूरी तरह से यहाँ उतरते ही खत्म हो गई एवं मन मानो तृप्त हो गया है। स्टेशन के बाहर एक चाय की दुकान पर चाय पीने के लिए गया। चाय वाले के पास केदारनाथ का रास्ता पूछते ही उसने बताया था कि मैं गलत समय पर आ गया हूँ। उस समय दर्शनार्थी केदारनाथ से लौट कर आते हैं, क्योंकि अगले तीन महीने में ही वहाँ भारी बर्फबारी शुरू हो जाएगी। इसके बाद लगभग छः महीने मंदिर बंद रहेगा। वहाँ इतनी बर्फबारी होती है कि सामान्य मनुष्य नहीं रह सकते। इसके बाद मैंने उससे बोला कि अभी तो तीन महीने बाकी है, मैं तो आज ही उस ओर रवाना हो जाऊंगा। ये सुन चाय वाले ने जानकारी दी कि पहाड़ी रास्ते पार करके केदारनाथ मंदिर पहुंचने में मुझे लगभग एक महीने लग जाएंगे और फिर वहां से लौटना भी होगा। ये सुनकर मैं थोड़ा घबरा गया, लेकिन साहस नहीं कम होने दिया, क्योंकि बड़े चाचा के पास से सभी जानकारी लेकर ही मैं यहाँ पर आया हूँ। इतनी आसानी से मैं हार नहीं मानने वाला था। चाचा जी ने कहा था कि केदारनाथ यात्रा से पहले मैं हरिद्वार में गंगा स्नान अवश्य कर लूँ। चाय वाले को चाय के पैसे देकर वो उससे गंगा नदी का रास्ता पूछकर मैं बाहर निकल आया। गंगा नदी के घाट तक पहुँचते पहुँचते अच्छी खासी सुबह हो गई थी। गंगा जी एकदम कांच की तरह झिलमिला रही थी। पानी में उतरते ही महसूस किया वो बहुत ही ठंडा है। दो डुबकी लगाकर बाहर निकल आया। शरीर और मन मानो एकदम शुद्ध व निर्मल हो गया। शरीर पर कपड़ा लपेट व सूर्य को प्रणाम कर निकल पड़ा पहाड़ी रास्तों पर केदारनाथ के उद्देश्य से। मन में केवल एक ही बात गूंज रही है, हर हर महादेव, हर हर महादेव।
उस समय भी नहीं जानता था कि देवाधिदेव महादेव भक्त के बुलावे से स्वयं आकर अपने भक्तों की दुख व दुर्दशा को दूर करते हैं। उस घटना के बाद से मुझे दृढ़ विश्वास हो गया कि महादेव केवल काल्पनिक नहीं है, मन में भक्ति व श्रद्धा होने से उनका दर्शन भी मिल सकता है। हर हर महादेव, हर हर महादेव। लगातार पूरे पाँच घंटे चलने के बाद थकान अनुभव होने लगा। पतले पहाड़ी रास्ते के पास ही आराम करने के लिए मैं एक पत्थर पर बैठ गया। हरिद्वार छोड़कर जितना ही आगे बढ़ रहा था, ऊंचाई और भी बढ़ती जा रही थी और साथ ही साथ बदल रहे थे आसपास के प्राकृतिक दृश्य। क्रमशः पहाड़ी रास्ते शुरू हुए थे, लेकिन रास्ते ज़्यादा चौड़े नहीं हैं। आसपास तीन आदमी सटकर चल सकते थे। एक तरफ गहरी खाई और दूसरी ओर पहाड़ को काटकर बनाया गया है चलने के लिए रास्ता, एवं पहाड़ के ऊपर जंगल है। पहाड़ के दूसरी ओर खाई की तरफ जितनी दूर नज़र जाती, उधर केवल ऊंचे ऊंचे पहाड़ों की श्रृंखलाएं हैं। किसी किसी पहाड़ के ऊपर रुई की भांति एक दो टुकड़े बादल लटक रहे हैं। हरिद्वार से कुछ ज़्यादा ही ठंडी यहाँ पर महसूस हो रही है, लेकिन सूर्य देवता के कारण ठंडी ज़्यादा नहीं लग रही, पर बीच बीच में ठंडी हवाएं शरीर को कपा देती। दूर किसी अनजाने पहाड़ से एक अज्ञात जलधारा नीचे उतर रही है। आंखें फैलाकर देख रहा हूँ इस प्राकृतिक सुंदरता को, जो मनोरम है। घर से आते वक्त मैंने बहुत सारा चूड़ा, लाई, गुड़ आदि लेकर आया था, क्योंकि चाचा जी ने कहा था कि साथ में उपयुक्त खाना व शीत पोशाक अवश्य लेकर जाना, और मैं उनकी बातों को अमान्य नहीं करता था। कंधे के थैली से लाई व गुड़ निकाल मैंने खाना शुरू कर दिया। उसके बाद लगभग आधे घंटे और विश्राम करके फिर से चलना शुरू कर दिया। रास्ता समतल नहीं है, कहीं ऊंचे कहीं नीचे। सावधानी से न चलने पर गिरने की भी संभावना है। जितना आगे बढ़ता रहा ऊंचाई भी उतनी ही बढ़ती गई। तीन घंटा और बीतते ही सूर्य ने खुद को किसी पहाड़ के पीछे छिपा लिया। सिर उठाकर देखा आसमान की ओर एवं एक ऐसा दृश्य देखा जिससे मैं बहुत आश्चर्यचकित हो गया। पहले ही बताया कि रास्ता जो कि है पहाड़ को काट कर बनाए गए हैं। जिस पहाड़ पर ये रास्ता बनाया गया है उसके ऊपर की ओर देखते ही ऐसा लगा कि मानो पूरा पहाड़ ही महादेव के जटा जैसे दिख रहा हो और उसके पास तैयार रास्ता मानो महादेव के जटा से होकर जटा में प्रवेश कर रहा है। इस दृश्य को देखकर मन में एक भाव उत्पन्न हुआ जिसे बोलकर नहीं समझाया जा सकता। धीरे धीरे अंधेरा होने लगा। पहाड़ों पर शाम जल्दी हो जाती है। ऐसे अंधेरे में चलना बहुत ही कठिन है। कहीं भी रोशनी नहीं है, केवल आसमान में चांद व तारों की रोशनी के अलावा। उसमें आसपास के दृश्यों को देखकर ऐसा लगा मानो मैं किसी अंधेरे से घिरे स्वर्ग में पहुंच गया हूँ। आसमान में रुई जैसे बादल, नीचे बह रही है ठंडी ठंडी हवा।
और वातावरण में एक अनजाना सुगंध, सब कुछ मनमोहक है। इतनी देर में जहाँ पर पहुँचा हूँ वहाँ रास्ता थोड़ा चौड़ा हो गया है, लेकिन कुछ ही दूर पर फिर से पतला रास्ता शुरू हो गया है। मैंने निश्चय किया कि आज रात यहीं पर बिताई जाए, इसलिए पहाड़ से सटकर लगे एक बड़े पत्थर पर जाकर मैं बैठ गया। पैरों में हल्का हल्का दर्द शुरू होने लगा था और नींद भी ज़ोरों की लगी थी। ज़्यादा देरी ना करते हुए कुछ लाई चूड़ा चबाकर उसी बड़े पत्थर से टेक लगाकर सो गया। नींद जब खुली उस समय सुबह की रोशनी नहीं हुई थी, केवल ईशान कोण से हल्की हल्की रोशनी दिख रही थी। मैं उठकर बैठ गया। धीरे धीरे ठंडी हवा चल रही है और इधर उधर के जंगलों से एक दो चिड़ियों की आवाज़ सुनाई दे रही है। अचानक दाहिने ओर नज़र जाते ही देखा एक प्रकाश बिंदु धीरे धीरे मेरी ओर बढ़ रहा है। मैं उधर ही एकटक देख रहा था। धीरे धीरे वो प्रकाश बिंदु बड़ा होने लगा। कुछ देर बाद ही वो मुझसे लगभग पचास से साठ हाथ नज़दीक तक आ गया। ध्यान से देखने पर पता चला एक आदमी जल्दी मशाल को लेकर इधर ही चला आ रहा है। कुछ देर बाद वो आदमी मेरे पास आ गया और मेरे सामने से जाते वक्त मुझे देखते ही अचानक से चौंक उठा। मैं समझ गया कि उन्होंने इस समय ऐसी जगह पर किसी मनुष्य के होने के बारे में नहीं सोचा था। वो एक बूढ़ा आदमी था। मशाल की रोशनी में उन्होंने मुझे ध्यान से देखा। मैं भी उनकी ओर वैसे ही देखता रहा। मेरे मन में एक खटका सा उठा कि इस समय ऐसा एक बूढ़ा आदमी पहाड़ी रास्तों पर घूम रहा है और तो और शरीर पर कोई मोटा वस्त्र भी नहीं है। मैंने ही पहले कहा, नमस्ते। मेरी आवाज़ को सुनकर वो धीरे धीरे मेरी ओर बढ़े और बोले, नमस्ते बेटा। उनके आवाज़ को सुनकर मुझे ऐसा लगा कि वो यहीं पहाड़ी के ही रहने वाले हैं। मैंने पूछा, आप कहाँ जाएंगे? घर जाऊंगा बेटा। आपका घर कहाँ पर है? गौरीकुंड। इस बात को सुनते ही मुझे मन में एक बात याद आ गई। कल ही सोच रहा था कि अनजाने एक ऐसे दुर्गम रास्ते पर अकेला चल पड़ा हूँ। रास्ता पूरी तरह अज्ञात है, किस तरफ पहुँच पाऊँगा पता नहीं, कि केदारनाथ भी पहुँच पाऊँगा या नहीं। चाचा जी ने कहा था कि गौरीकुंड तक अगर मैं पहुँच गया तो उसके आगे का रास्ता ऊंचा नीचा होने पर भी रास्ते में खोने की संभावना नहीं है, एवं ये आदमी ऐसे समय पहाड़ी रास्तों पर जा रहा है और इनका घर भी गौरीकुंड में है। न जाने मुझे ऐसा क्यों लगा कि ये आदमी भगवान का भेजा कोई दूत है। मेरे रास्ते को प्रदर्शित करने का भार मानो भगवान ने इन्हीं को दिया है, वरना एक ऐसे समय जब ठीक से रोशनी भी नहीं हुई है तब भी मुझे यह आदमी दिखाई दे गया। मन ही मन भगवान को धन्यवाद देकर मैंने उस बूढ़े आदमी से कहा, मैं केदारनाथ जाऊंगा, क्या मैं भी आपके साथ चल सकता हूँ? बूढ़ा आदमी कुछ हंसते हुए बोला, क्यों नहीं, चलो। मैं देर ना करते हुए अपने थैले को उठाकर उनके साथ चल पड़ा। उस आदमी के हाव भाव ऐसे थे कि मैं तो तुम्हें ही लेने के लिए आया था।
उस समय पूर्व दिशा से धीरे धीरे लाल रंग की छटा निकल रही थी और उस प्रकाश में अपनी चादर को हटा रहे थे सामने के विस्तृत असंख्य पहाड़। चिड़िया अपने घोंसलों को छोड़कर निकल पड़ी है। मैंने इस बूढ़े आदमी से पूछा, बाबा जी गौरीकुंड से केदारनाथ कितना दूर है? लेकिन उस बूढ़े आदमी ने कोई जवाब नहीं दिया। वो एक मन से चलते ही जा रहे थे। मैंने फिर पूछा, केदारनाथ तक पहुंचने में कितना समय लगेगा? बूढ़ा आदमी कुछ भी ना बोलते हुए अचानक से रुक गए। तब तक रोशनी से आसपास सब कुछ अच्छे से दिखने लगा था। उस बूढ़े आदमी के दोनों आंखों को मैं स्पष्ट देख रहा था। उन आंखों में कितनी नम्रता थी। उनके आंखों को अगर कोई देख ले तो उससे नज़र हटाना मुश्किल था। केवल आंखें ही पर्याप्त थी, इसलिए कोई और विवरण नहीं दे रहा हूँ। उन्होंने अपने मशाल को पास ही पत्थर पर फेंक कर बुझा दिया। इसके बाद मेरे तरफ देखकर फिर से चलना शुरू कर दिया। मैं भी उनके साथ चुपचाप चलता रहा। इतना बोलकर तांत्रिक रुद्रनाथ शांत हुए और पास ही रखे लोटे में पानी नहीं है यह देखकर वो कुएं से पानी लाने चले गए। मैं चुपचाप बैठकर सोच रहा था कि इस आदमी ने न जाने कितने आश्चर्य चीज़ें को देखा है। केदारनाथ, बर्फ का पहाड़, पहाड़ी रास्ता, प्रकृति की गोद में रात बिताना और भी न जाने क्या क्या किया व देखा है। रुद्रनाथ तांत्रिक पास ही लोटा रखते हुए बैठे। मैं बोला, इसके बाद बताइए क्या हुआ? क्या वो बूढ़ा आदमी पूरी तरह से मौन है? हाँ, हमेशा चुप ही थे, लेकिन उन्होंने जो खेल दिखाया था वो मुझे पूरे जीवन भर याद रहेगा। क्या हुआ था? क्या हुआ था ज़रा बताइए। रुद्रनाथ तांत्रिक हंसते हुए बोले, इतने उतावले क्यों होते हो? धैर्य रखो, धैर्य। उस दिन लगभग शाम तक पैदल चला। उस बूढ़े आदमी की वजह से कुछ जल्दी ही मैं आगे बढ़ पा रहा था। वो कहीं टेढ़े मेढ़े गलियों से मुझे लेकर जा रहे थे। ऐसे ही दो पहाड़ों को काटकर बनाए गए दरार से एक ऐसी जगह पर पहुंचा जिसे देख मेरी आंखें फटी की फटी रह गई। सामने ऊंचे ऊंचे सफ़ेद रंग के पहाड़ एवं उसके ऊपर सफ़ेद बादलों का घेरा और उसके पीछे धीरे धीरे डूब रहा है शाम का सूरज। सूरज की रोशनी में बादल मानो ऐसे दिख रहे हैं जैसे कोई मखमली बिस्तर बिछाया गया है। और जहां हम खड़े हैं इसके कुछ ही दूर आगे बह रहा है एक पानी का स्रोत। ये पानी निकल रहा है पहाड़ों के बीच बने दरारों से। वो पानी बहुत ही ठंडा है और बहुत ही साफ, इसीलिए मैंने हाथों से पीना शुरू कर दिया। बहुत सारा पानी पीने के बाद पास ही मुड़कर देखा तो वो बूढ़ा आदमी वहाँ नहीं था। कहाँ गया वो आदमी? ऐसे एक जगह से अचानक आंखों से ओझल हो जाना संभव नहीं है। इसके बाद मैंने फिर से जलधारा के उस पार एक पत्थर के बड़े बिल से वो निकल रहे थे ऐसा देखा। मैं भी जलधारा को पार करके उनके पास गया। जाकर देखा तो वो एक गुफा थी। शाम हो चुकी थी, शायद इसीलिए बूढ़े आदमी ने कहा, आज रात हम इसी गुफा में रहेंगे। पहले भी मैं यहाँ पर रहा हूँ और अंदर एकदम साफ है। जब भी हरिद्वार जाता हूँ इसी में रात गुजारता हूँ।
मैं भी उनके साथ अंदर गया। ये गुफा अच्छा खासा बड़ा है, अंदर जाते समय सिर भी नहीं झुकाना पड़ता। उन्होंने कहा, तुम रुको ज़रा, मैं अभी आता हूँ। वो बाहर निकल गए। झांक कर देखा तो बाहर शाम हो गई थी। कुछ देर बाद वो बूढ़ा आदमी अपने साथ कुछ छोटे छोटे लकड़ी के टुकड़ों को लेकर आया। फिर अपने पास रखे माचिस से लकड़ियों को जलाया। गुफा में एक धुनी जल उठी, जिसके प्रकाश से पूरी गुफा दिखने लगी। मैंने देखा गुफा के अंदर न जाने कैसे कैसे चित्र छपे हुए थे। मैंने आगे बढ़कर गुफा की दीवार की ओर इन चित्रों को ध्यान से देखने के लिए आगे बढ़ गया। रंग बहुत ही चमकीला नहीं है, लेकिन सफ़ेद और लाल रंगों द्वारा उन चित्रों को बनाया गया था। ध्यान से देखने पर मुझे पता चला कि जिस चित्र को मैं देख रहा हूँ वो देवी छिन्नमस्ता का चित्र था और उसके पास ही छपा हुआ है देवी छिन्नमस्ता का यंत्र, और उसके कुछ ही नीचे छपा हुआ है देवी उच्चष्टि चंडालिनी देवी मातंगी का चित्र। इसी तरह देवी धूमावती, देवी काली, देवी तारा, देवी भुवनेश्वरी, देवी बगलामुखी, देवी त्रिपुर सुंदरी, देवी भैरवी, इसके अलावा देवी कमला का भी चित्र सहित सभी देवी के यंत्र दीवार पर छपे हुए थे। मैं जान गया कि इस गुफा में कोई उच्च मार्ग के Tantrik रहते थे या अब भी रहते हैं, क्योंकि दीवारों पर कुछ चीज़ों को देखकर मुझे ऐसा लगा था दीवार पर कहीं-कहीं सिंदूर लगा है, ध्यान से देखने पर दिखाई देता है। इसके अलावा मैंने दीवार पर सूखा हुआ खून भी देखा। मुझे एक बार ऐसा लगा कि वो उच्च मार्ग का Tantrik यही बूढ़ा आदमी है जो उस समय बैठकर धुनी में लकड़ी के टुकड़े डाल रहे थे, लेकिन मैंने कुछ बोला नहीं। आग के सामने जाकर बैठते ही उस बूढ़े आदमी ने मुझसे कहा, ये गुफा बहुत ही पुरानी है। कुछ करीब करीब एक महीना पहले भी यहाँ एक Tantrik बाबा रहते थे। इसको बहुत बार देखा है मैंने। अब कहाँ गए वो Tantrik? यहाँ पर कितने साल से थे? लगभग दस बारह साल होगा, पूरी तरह याद नहीं, लेकिन बहुत साल तक Tantrik बाबा यहीं पर थे। फिर क्या हुआ? पता नहीं कहाँ चले गए, फिर उन्हें नहीं देखा। धुनी के जलने के कारण गुफा का द्वार दिखाई दे रहा था। पत्थरों के बीच से थोड़ा सा आसमान भी दिखाई दे रहा था और उसी से समझा बाहर आज पूरी तरह अंधेरा है। उस समय भी नहीं जानता था कि आज रात को कुछ ऐसा होगा जो मेरे चिंता भावना से भी परे होगा और मेरे जीवन की दृष्टि को पलट देगा एवं उसके साथ साथ डर व भक्ति से मेरा चित्त भर जाएगा। क्या हुआ था रात को? मैं बोल पड़ा। तांत्रिक रुद्रनाथ एक बार बाहर की ओर देखकर अपने हाथों को जोड़े और अदृश्य किसी को नमस्कार करके बताने लगे उस आश्चर्य व अकल्पनीय घटना को।
तांत्रिक रुद्रनाथ ने बताना शुरू किया। धुनी के पास बैठकर ही रात का खाना खत्म किया। उस बूढ़े आदमी को भी मैंने खाने के लिए कुछ मुट्ठी लाई, चूड़ा व दाना दिया। यहाँ पर पानी की कमी नहीं है। खाने के बाद गुफा से बाहर निकल आगे बहते जलधारा से पानी पिया। वो बूढ़ा आदमी भी पानी पीने के लिए बाहर निकला और आसमान की ओर देखकर बोला कि आज अमावस्या है। मैंने कुछ भी नहीं कहा। मन ही मन सोचा कि हो सकता है पहाड़ी लोग आसमान को देखकर अगला एक दो दिन कैसा रहेगा मौसम, ये भी बता सकते हैं। वह आसमान के नक्षत्र को देखकर दिशा व तिथि संबंध में भी बहुत कुछ बता सकते हैं। पहाड़ी लोगों को ये प्राकृतिक ज्ञान उनके जीवन यापन को और सरल बना देती है। यहाँ पर ठंडी कुछ ज़्यादा ही है। महसूस हो रहा है कि जितना हिमालय के पास पहुँच रहा हूँ, ठंडी उतनी ही बढ़ रही है। बहुत रात हो गई है, थकान महसूस हो रही है, इसीलिए गुफा के दीवार से टेक लगाकर मैं आराम कर रहा था। मेरे सामने जलते आग के पास ही एक बूढ़ा आदमी सोया हुआ था। अचानक न जाने कहाँ से एक ठंडी हवा का झोंका गुफा के अंदर आ गया और तुरंत ही राख व जलते लकड़ी के टुकड़े इधर उधर फैल गए। उस बूढ़े आदमी के हाथ व पैरों में जलती लकड़ी के टुकड़े छूने से वह हड़बड़ा कर उठ बैठा। मैं समझ गया कि वो गहरी नींद में थे और अचानक जलन महसूस होते ही वो घबरा गए, लेकिन इसमें घबरा कर इधर उधर देखने लायक तो कुछ भी नहीं था। शायद बूढ़ा आदमी कुछ ज़्यादा ही डर गया या उनके मन में इससे भी बड़ा कुछ भयानक चल रहा था। मुझे उनके हाव भाव थोड़े बेढंग लगे। मेरे कुछ बोलने से पहले ही बूढ़े आदमी ने मेरी ओर देखा। उनके आंखों की विनम्रता अब नहीं थी। उन्होंने गंभीर आवाज़ में मुझसे पूछा, तुम कोई Tantrik हो? ये सुन मैं आश्चर्यचकित हो गया, क्योंकि मैंने अपने बारे में उन्हें कुछ भी नहीं बताया था। लेकिन उन्हें कैसे पता चला? अगर वो जान भी गए हैं, लेकिन वो इतना डर क्यों रहे हैं? फिर से उन्होंने गुस्से में पूछा, क्या हुआ, सुनाई नहीं दे रहा क्या? क्या पूछ रहा हूँ? मैं बोला, हाँ बाबा जी, मैं एक Tantrik हूँ, लेकिन क्या हुआ, आप ऐसे व्यवहार क्यों कर रहे हैं? बूढ़ा आदमी थोड़ा कांपते हुए बोला, मैं भूल गया था, लेकिन अब सब कुछ याद आ गया। शायद आज ही वो रात है जिसका जिक्र साधु बाबा ने किया था। मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। मैंने बूढ़े आदमी से पूछा, आप क्या कह रहे हैं? मैं कुछ नहीं समझा। इसी बीच देखा वो बूढ़ा आदमी कांप रहा है। अचानक वो सीधे लेट गए। लेट गए ये कहना गलत होगा, क्योंकि ऐसा लगा मानो किसी अदृश्य ने उन्हें ज़बरदस्ती पकड़कर नीचे दबा रखा था। मैं उसे रोकना चाहता था, लेकिन रोकूं किसे, क्योंकि मेरे और उस बूढ़े आदमी के अलावा इस गुफा में और कोई तीसरा भी तो नहीं है। इसके बाद एक ऐसी घटना घटने लगी जिसे मैं देखना तो नहीं चाहता था, पर आगे क्या होगा ये जानने के एक टक भयभीत होकर मैं देखता रहा।
मैंने देखा कि उस बूढ़े आदमी के हाथों और पैरों के नाखूनों को कोई एक एक करके खींचकर निकाल रहा है। उन नाखूनों के जड़ से निकल रहे हैं ताज़ा लाल खून। बूढ़ा आदमी तब तक बेहोश हो गया था। मुझे ऐसा लगा कि उनके बेहोश होने से ठीक ही हुआ, क्योंकि अगर वो होश में रहते तो इस दर्द को सहन नहीं कर पाते। मैं मन ही मन देवी माँ को याद कर रहा था। साधना से मैंने जो शक्तियाँ पाई थी उससे मैं ये नहीं रोक सका। इस अदृश्य पिशाच को काबू करने की क्षमता उस समय मेरे अंदर नहीं थी। तब तक बूढ़े के हाथ और पैरों में एक भी नाखून नहीं बचा था। गुफा का फर्श लाल खून से भरता जा रहा था। इसी बीच मैंने देखा उस बूढ़े आदमी के दाहिने पैर को कोई अदृश्य मोड़कर तोड़ना चाहता है। मैं जान गया कि यह अदृश्य जो कुछ भी है वो बूढ़े आदमी के नाखूनों से संतुष्ट नहीं हुआ। वो प्रेत उन्हें मारना भी चाहता है। फिर एक बात मेरे मन में आते ही मैं कांप उठा। क्या पता इस बूढ़े आदमी के बाद मेरी बारी हो। ये प्रेत अगर मुझे भी मार डाले, लेकिन क्यों? मैंने तो कभी किसी का नुकसान नहीं किया। महादेव क्या मुझे मृत्यु प्रदान करने के लिए इस गुफा में स्वप्नादेश देकर लाए थे? इसी बीच और एक आश्चर्यजनक घटना घटी। गुफा में जलती हुई आग बुझने वाली थी, लेकिन अचानक न जाने कहाँ से एक सफ़ेद रोशनी से पूरी गुफा झिलमिला उठी। अब उस बूढ़े आदमी की तरफ देखा, शायद पिशाच ने अपनी हत्या लीला को रोक दिया था। धीरे धीरे गुफा के बाहर से आने वाली सफ़ेद रोशनी बढ़ने लगी। फिर दिखाई दिया कि एक मनुष्य शरीर हमारी ओर आ रहा है, लेकिन रोशनी इतनी तेज है कि उनका चेहरा नहीं दिख रहा। वो आदमी जितना आगे बढ़ता गया, मैं उतना ही आश्चर्य व अवाक से भर उठा। इस प्रकाशमान आदमी का चेहरा मैं पहचानता हूँ। बहुत बार इस चेहरे को देखा है जिसे कभी नहीं भूल सकता। केवल चेहरा ही नहीं, उसके चलने का ढंग भी मैं जानता हूँ, क्योंकि वह प्रकाशमान शरीर था मेरे छोटे भाई अनिल का। लेकिन ये उसका कैसा रूप है, देखने में एकदम किसी साधक जैसा। परंतु अनिल तो मर गया है, लेकिन इस अनिल को देखकर ऐसा नहीं लग रहा। अनिल धीरे धीरे मेरे सामने आकर बोला, डरो मत बड़े भैया। क्या करूं भैया, तुमसे पहले ही ईश्वर ने मुझे अपने पास बुला लिया। उनके बुलावे को क्या कोई अनदेखा कर सकता है? तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि तुम्हारा केदारनाथ यात्रा अवश्य पूरा होगा। मैं जानता हूँ कि तुम बहुत ही आश्चर्य में हो, ये स्वाभाविक है। पास ही जिस बूढ़े आदमी को देख रहे हो उसका नाम दीनानाथ अग्रवाल है। इनको मैंने ही तुम्हारे पास भेजा था। जिंदा रहते इस गुफा के आसपास इनके साथ मैं कई बार मिला था। मुझसे बहुत ही श्रद्धा करते थे, लेकिन कभी नहीं जान पाए कि मैं यहाँ जितने दिन था सूक्ष्म शरीर में था। इस गुफा में मैंने बारह साल तक सूक्ष्म शरीर द्वारा साधना किया।
और मेरा असली शरीर हमारे गांव वाले घर में था। मैं जानता हूँ कि तुम्हारे मन में बहुत सारे प्रश्न चल रहे होंगे, लेकिन अब और नहीं, मेरे जाने का वक्त आ गया है। लेकिन मैं तुमसे फिर मिलूँगा और जहाँ मैं मिलूँगा उस जगह को हिमालय का महापवित्र ज्ञानगंज मठ नाम से जाना जाता है। उस जगह के बुलावे को आज तक किसी ने भी नहीं टाल पाया है और तुम भी नहीं टाल पाओगे। ईश्वर यही चाहता है तुम दीनानाथ की सेवा करना। उसे अपने पापों का फल मिल गया है। आज रात की बात को मैं उसके दिमाग से हटा दूंगा। तुम उसे स्वस्थ अवश्य करना। अब मैं चलता हूँ, मेरा पीछा मत करना। इतना कहकर अनिल गुफा से बाहर निकल गया। अब धीरे धीरे सफ़ेद रोशनी दूर जाने लगी, लेकिन कितना अद्भुत है, अब गुफा के फर्श पर एक बूंद भी खून नहीं है और धुनी जैसे पहले जल रही थी ठीक वैसी ही है। सब कुछ मानो पहले जैसा हो गया, लेकिन वो बूढ़ा आदमी अभी तक होश में नहीं आया था। यहाँ तक ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। इस कहानी का दूसरा और आखिरी भाग और भी ज़्यादा रहस्यों और चमत्कारों से भरा है, जो कि मैं बहुत जल्दी आपके लिए लाऊंगी। तो मिलती हूँ जल्द ही इस कहानी के दूसरे और आखिरी भाग के साथ। हर हर महादेव।